प्रभुराम की नगरी आयुद्ध्या में बालक राम के विराजमान होने के बाद एक बार फिर देश के प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी आयुद्ध्या आ रहे हैं आज लगभग छे वजे के आसपास देश के प्रधान मंतरी नरेंद मोदी आयुद्या पहुंचेंगे आयुद्या में वी राजमान राम लिला का दर्सन पूजन करेंगे दर्सन पूजन के बाद देश के प्रधान मंतरी नरेंद मोदी लगभग दो किलो मीटर लता मंगेश कर चौक से सुग्रीम किला तक रोड सो करेंगे इस दर्मियान आयुद्या के साधु संत और राम जन्मानस अपने प्रधान मंतरी मोदी का स्वागत करेंगे जहां बैदिक ब्राम हड़ प्रधान मंतरी मोदी के अयुद्या आगमन को लेकर अलग-अलग मंचों पर स्वास्ति बाचन का पाट करेंगे तो वहीं आयुद्यावासी फूलों से वर्सा करेंगे इतना ही नहीं प्रधान मंद्री मोदी के अउध्य आघमन पर बाबरी पच्चकार रहे इकबाल अंसारी भी प्रधान मंद्री मोदी के काफले पर पुस्पो से वर्सा करेंगे हलाकि आपको बताते चले जब देश के प्रधानमंतरी नरेंदर मोदी महर से बालमीक इंटरनेशनल एरपोर्ट और अधाम रेनवेई स्टेशन का उडगाटन करने अधा पहुंचे थे तो उस दोरान भी देश के प्रधानमंतरी मोदी ने रोड़सो किया था और उस रोड़सो में बाबली पच्चकार रहे इकवाल अंसारी ने भी प्रधानमंतरी मोदी के काफले पर पूस्प की वर्षा की थी जध्या की धरती पूझ जमानी गई है भगवान राम की नगरी है अनमान जी की नगरी है जब तक भगवान का अशिरबाद नहीं मिलता तब तक कामियाब भे होता प्रधार मंत्री जी का रोट सो जो होने जा रहा है वो भगवान राम के दर्संद सुष जो है वो शुरू होगा आ जोढ़ा हूं आने वाले सरकार जो लोग चाहते हैं कि बने ही पहले बनाया है आज भी बनाया हूँ कि मैं चाहता हूँ कैसा प्रधानमंत्री है जो सबका साथ रहा, सबका विकास रहा अजुद्ध्या आने पे एक अजुद्ध्या आने वाला सभी का महमान होता है अजुद्ध्या में स्वागत योग है पाई मानिये प्दानमंत्र जी हम भी करेंगे फूलों से वर्षा लिखे इस सवाल अजुध्या का है अजुध्या में स्वागत करना है भी हमारा करम है और मारा दरम है और हमारी एक सा व्यत быстравно है कि हमें चाहते हैं एक उद्धिया के प्धानमंत्री है रहेिं आमेंगे